नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरे वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने चैनल के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय जो आप घर पर ही करेंगे और आप स्वस्थ रहेंगे। आज की जो वीडियो है, ये वीडियो है दिमाग के लिए, जैसे कि दिमाग में बुखार का आना। जब दिमाग में बुखार आ जाता है तो इसमें बाद में सिम्टम्स बहुत आते हैं। और जैसे आप इसमें कोई एलोपैथिक ट्रीटमेंट आप करा रहे हैं दिमागी बुखार में, वो आप कराते रहें, उससे हमारा कोई मतलब नहीं। मैं इसमें आपको एक घरेलू उपचार देने जा रहा हूं, क्योंकि जो इसमें आने वाले सिम्टम्स होते हैं उसमें आपको राहत मिलेगी, उसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो सिम्टम्स आने हैं वो इसमें नहीं आएंगे। इसमें मैं बताना चाहूंगा कि जब दिमागी बुखार आ जाता है तो इसमें बाद में सिम्टम्स क्या आते हैं, जैसे कि नसों का ब्लॉकेज होना, कोई स्पॉट बन जाना और गांठ बन जाती है उसकी, या दर्द रहना, या आपको आगे चल के थोड़ा चक्कर आना। कई सिम्टम्स इसमें आते हैं, जैसे कि आप किसी चीज को बार बार बोलते रहना या किसी चीज को फोकस करना। तो ये सिम्टम्स जो आते हैं, जैसे कि कान के पीछे दर्द आना, कि बुखार आया था और ये सिम्टम्स जो हैं 6 महीने बाद या 8 महीने बाद ये सिम्टम्स आए हैं। तो इसमें आपको मैं एक परहेज बता दूं। इसमें आपको परहेज क्या करना है, जैसे किसी को दिमागी बुखार आता है तो इसमें आपको चावल बिल्कुल बंद कर देने चाहिए। खटाई का प्रयोग इसमें निषेध है। कोई भी प्रकार की खटाई, नींबू, कटारी की खटाई या कोई भी आप खट्टी चीज का सेवन इसमें ना करें। और किसी भी हैवी स्वीट का, मिठाई का सेवन ना करें। कोई भी ठंडी चीज का प्रयोग ना करें, जैसे कि कोई आइसक्रीम या बर्फ का पानी। जिनको दिमागी बुखार आता है उनको नहीं लेना चाहिए, क्योंकि क्या है कि आप दिमागी बुखार में अगर आप कोई ले लेते हैं, जैसे गर्मी है, गर्मी में ठंडा पानी पी लिया, चिल्ड वाटर पी लिया, तो उसमें प्रॉब्लम्स आ जाएगी आपको, या कोल्ड ड्रिंक्स पी लिया आपने, तो ये ठंडी चीजों का इसमें आपको प्रयोग बिल्कुल नहीं करना। इसमें आपको अपने आप को बचाना है आपको, जिनको दिमागी बुखार आया है। और खाने पीने में परहेज आपको रखना है। गरम मसाले का प्रयोग इसमें आप ना करें। सब्जी जो है साधारण सादा भोजन, सादी सब्जी होनी चाहिए। धनिया, हरी मिर्च, नमक, बस हल्दी ये डालें। कोई भी बाहर की चीज का आप जैसे जंक फूड, क्योंकि आजकल जैसे कि चाउमीन या बर्गर खा लेते हैं, तो ये चीजों का सेवन आपको बुखार ठीक होने के बाद भी नहीं करना है आपको। ये कम से कम 15-20 दिन आपको सेवन नहीं करना बुखार ठीक होने के बाद भी, दिमागी बुखार ठीक होने के बाद भी आपको जो है इन चीजों का सेवन नहीं करना है। सादा भोजन करें, ग्रीन सब्जी का इस्तेमाल करें। ग्रीन सब्जी जितनी आप खाएंगे, लौकी आप इसमें खा सकते हैं, बहुत आपको फायदा करेगी ग्रीन सब्जी। जितनी आप ग्रीन सब्जी इसमें खाएंगे उतना आपको इसमें लाभ मिलेगा। और इसमें जो बाद में जो सिम्टम्स आते हैं ये थोड़ा ये प्रॉब्लम करते हैं। अगर आपने ये परहेज कर लिया, आपको जैसे दिमागी बुखार आया है और आपने ये परहेज कर लिया है, तो आपको आगे सिम्टम्स नहीं आएंगे, क्योंकि कुछ लोग इसमें गलती कर बैठते हैं और सिम्टम्स इसमें दिमागी सिम्टम्स आ जाते हैं फिर बाद में, जैसे कि ठंडे पानी का सेवन या गरम मसाला या कोई भी चटपटी चीज या कोई भी केमिकल्स, कोल्ड ड्रिंक वाटर, कोई भी कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पीनी है, ठंडा चिल्ड वाटर कोई भी आपको नहीं पीना है। सादा पानी, घड़े का पानी पिए और भी ज्यादा अच्छा है, ये आपको और भी लाभ करेगा। और इसमें हम आपको जो उपाय बताएंगे बहुत ही सटीक घरेलू इलाज है और इसमें बहुत आपको फायदा होगा। आने वाले समय में जैसे आपका बुखार ठीक हो गया तो आपको ये सिम्टम्स इसमें नहीं आएंगे जो सिम्टम्स बुखार, दिमागी बुखार आने पे आते हैं। कुछ का तो इसमें क्या होता है, बीपी लो होने लगता है या हाई होने लगता है, तो ये भी इसमें सिम्टम्स आते हैं। आंखों में भारीपन या सर में भारीपन आना, तो ये सिम्टम्स इसमें आते हैं। गर्दन में पेन होना या बैक साइड पेन चला जाना, साइटिका बन जाता है बाद में। तो ये दिमागी सिम्टम्स के, जैसे कि गर्दन में पेन आ गया तो आपका सर्वाइकल बन गया, तो ये सिम्टम्स इसमें आते हैं। किन्हीं की आंखों में दर्द आना शुरू हो जाता है या आंखें लाल होनी शुरू हो जाती हैं, तो ये दिमाग की बुखार दिमागी बुखार के बाद के सिम्टम्स आते हैं। तो इसमें मैं आपको घरेलू और एक सटीक इसमें आपको इलाज दूंगा जो आप घर पर ही करेंगे। परहेज मैंने आपको बता दिया है, क्या परहेज करना है आपको, क्या खाना है, क्या पीना है और क्या आपको नहीं पीना है। दोनों तीनों चीजें मैंने आपको बता दी है। और कभी भी जैसे दिमागी बुखार आपको आया हुआ है तो क्या करते हैं, ताजे जल में स्नान कर लेते हैं। कभी भी आपको ताजे पानी में स्नान नहीं करना है। जैसे कि गुनगुना थोड़ा सा, जैसे आपने एक बाल्टी पानी लिया, उसमें थोड़ा सा आप किसी बर्तन में गर्म पानी करके उसमें डाल लें, थोड़ा गुनगुना हो जाए, उस पानी से आपको स्नान करना चाहिए। क्योंकि क्या है कि आप ठंडे पानी से तो स्नान कर लेंगे, आपके दिमाग में बुखार है तो, लेकिन ये सिम्टम जो होते हैं ये ब्लॉकेज के सिम्टम्स बना देता है। तो कभी भी आपको ताजे जल से स्नान इसमें नहीं करना है, इससे आपको बचना है। जितना आप इससे बचोगे उतनी आपकी प्रॉब्लम आगे नहीं आएगी। और एक दिमागी बुखार में क्या करते हैं, कुछ लोग पट्टी रख देते हैं ठंडी, कभी भी नहीं रखनी है। ठंडी पट्टी कभी भी माथे पर नहीं रखनी है, इससे आपको बचना है। अब मैं इसमें आपको घरेलू इलाज बताने जा रहा हूं, जो आप इसमें घरेलू इलाज करेंगे, जो आपको बिल्कुल एक सटीक उपाय इसमें बताने जा रहा हूं, सटीक इलाज जो आप करेंगे तो बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे, आगे चल के आपके सिम्टम्स नहीं आएंगे। आपको लेना क्या है, आधा कप करेले का रस, आधा कप करेले का रस, और उसमें आप डालिए 6 से 8 काली मिर्च, उसको पीस लीजिए, उसको माहिम बारीक पीस के करेले में डाल दीजिए जो आपने रस निकाला है। और उसमें आप डालिए आधे से थोड़ा सा पौन कप, ये ले लीजिए आप आधा गिलास उसमें पानी डाल लीजिए और उसको आप सुबह और शाम को 2 टाइम आपको ये बना के लेना है। और इसमें एक आती है प्रॉब्लम पानी की कमी होना, शारीरिक पानी की कमी भी आ जाती है। तो उसमें मैं आपको बताना चाहूंगा, एक आधा कप लो आप नारियल पानी, या 1 कप भी ले सकते हो। और अगर आप 1 कप नारियल पानी ले रहे हैं तो 1 कप इसमें लौकी का रस डालें। इसको आप 3 बार, 4 बार, 5 बार आप इसको लें, आपकी शारीरिक कमी को पूरा करेगा और आपके अंदर इस जो है थोड़ी एनर्जी भी आएगी और अपने आप को आप स्वस्थ महसूस करेंगे। ये मैंने आपको घरेलू इलाज बताया है दिमागी बुखार का।
और ये आपका बिल्कुल सटीक इलाज है। इसको आप 4 से 5 दिन कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। 6 दिन कीजिए, एक हफ्ता कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है। और आप अपने आप को आगे चल के जो इसमें सिम्टम्स आते हैं दिमागी बुखार में, क्योंकि बुखार तो ठीक हो गया आपका, क्योंकि एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी लेते हैं इसमें, तो बुखार तो आपका ठीक हो गया है, लेकिन बाद में दिमाग में जो सिम्टम्स आते हैं ये आपके नहीं आएंगे। इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है और ये घरेलू आपको सटीक इलाज उपाय इसमें बताया है। ये आप बना के मेरा घरेलू नुस्खा जो है बना के जरूर पिए, आपको आगे चल के ये सिम्टम्स नहीं आएंगे जो दिमागी सिम्टम्स आते हैं, और आप पूर्णता रूप से स्वस्थ रहेंगे। और इसी के साथ वीडियो में समाप्त करता हूं। अब मैं आपसे आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और मुझे बहुत खुशी है कि मेरी वीडियो को पसंद किया गया, देश में ही नहीं विदेशों में भी। हमारे घरेलू इलाज, आयुर्वेदिक इलाज आपके लिए 100% सटीक इलाज आपके लिए दोस्तों।